Welcome to Woofs and Purr guys. तो आज का वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव है। तो इसमें हम लोग बात करेंगे कि how to take care of your dog during monsoon time. जैसे हम लोग का season change में हम लोग काफ़ी कुछ बदलाव लाते हैं हम लोग के जीवन में, वैसे ही Dogs के लिए भी ये इम्पॉर्टेंट है, स्पेशली इन MONSOON में। तो क्या होता है Rainy Season में, हम लोग के जो एयर है इसमें काफ़ी मॉइस्चर आ जाता है और हम सबको पता है कि मॉइस्चर से काफ़ी बैक्टीरिया और वायरसेस का काफ़ी प्रॉब्लम्स होता है। हम ह्यूमन भी ये सब फेस करते हैं। तो पहला जो प्रॉब्लम मैं बोलूँगा वो काफ़ी कॉमन है, जैसे कि इंडाइजेशन, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम। तो हम लोग काफ़ी देखते हैं कि डॉग लोग का, आ, घर में बैठे बैठे ही उन लोग का पेट ख़राब हो जा रहा है, पॉटी में ब्लड आ रहा है। So how to deal with this things. Firstly हम लोग को उनको टैप वाटर नहीं देना है, घर का जो नल का पानी उन लोग को नहीं देना है, उन लोग को प्यूरिफाइड वाटर देना है या फिर बॉइल्ड वाटर देना है। आप मिनरल वाटर भी दे सकते हैं to avoid any kind of waterborne disease. Even dogs can have jaundice, so we have to be careful. और आप लोग इसके खाने में probiotic such as sour curd add कर सकते हैं, जो कि इसका डाइजेशन इम्प्रूव करने में मदद करेगा। अब दूसरा प्रॉब्लम में आते हैं, जो कि बहुत सारा Skin Issues हम लोग को दिखता है। बहुत खुजली करते हैं और स्किन से फार जो है वो घट जाता है, बहुत शेडिंग होता है, कुछ ज़्यादा ही शेडिंग होता है। एंड ये Dogs काफ़ी टिक से परेशान होते हैं, फ्लीस से परेशान होते हैं। तो इस सब टाइम में ग्रूमिंग का बहुत ध्यान रखना है। आप लोग वेट से बात करके अपना डॉग को दिखा के सही shampoo का इस्तेमाल कीजिए और, आ, टिक प्रिवेंशन जो प्रोटोकॉल है उनको काफ़ी अच्छे से फॉलो कीजिए। टिक्स को दूर रखने के लिए काफ़ी तरीका होता है, जैसे कॉलर आते हैं, स्पॉट ऑन आते हैं, कंज्यूमेबल मेडिसिन्स आते हैं टू प्रिवेंट टिक्स, कि टिक्स बॉडी में ना आए। I hope all dog parents know what ticks are. इसके बारे में अगर नहीं पता होगा तो दूसरे वीडियो में ज़रूर कर देंगे। फ़िलहाल इसमें हम और थोड़ा सा ऐड करेंगे कि टिक्स बहुत ख़तरनाक होते हैं एंड टिक्स से जो टिक फीवर होता है काफ़ी फेटल होता है Dogs में and it leads to liver kidney failure and उससे क्या होता है कि डॉग का जान भी जा सकता है। इसलिए बहुत ध्यान रखिए ग्रूमिंग का और इनका टिक का, इसके बारे में अपना वेट से ज़रूर बात कीजिए।
और ड्यूरिंग MONSOON Dogs का ईयर और आइज़ का बहुत अच्छे से ध्यान से क्लीनिंग कीजिए, क्योंकि ये सब सेंसिटिव एरिया में काफ़ी एलर्जी दिखता है और स्किन इन्फेक्शंस होते हैं। PAWS में, दो उंगली के अंदर में आ, पस जम जाता है, ऐसा मतलब बम्प जैसा होता है। तो हमेशा इन इन सब चीज़ों का छोटा छोटा ध्यान रखिए, तो कि इनका क्लीनिंग कीजिए। एपियोटिक एक सोल्यूशन आता है ईयर क्लीनिंग के लिए वीरबैक का, उसका इस्तेमाल कीजिए, एवरीडे चेक कीजिए। अगर छोटा सा भी कुछ एलर्जी या कुछ होता है तो वेट से मदद लीजिए और उसको उसको आप वैसे कंट्रोल रख सकते हैं। एवरीडे ब्रशिंग कीजिए अच्छे से, तो शेडिंग काफ़ी कंट्रोल में होता है। और टिक्स फिक्स भी अगर छोटा मोटा आ जाता है तो वो भी आपको दिख जाएगा इमीडिएटली। और खाने में जैसे कि आप OMEGA-3, ZINC ये सब through fish, egg, chicken, sometime red meat ऐसे करके आप एडिशन कर सकते हैं। थोड़ा बहुत लहसुन, गार्लिक जो है उसको भी डाइट में आप ऐड कर सकते हैं। उससे क्या होता है, उसको बहुत ही ऑप्टिमम लेवल में यूज़ करना है। कैसे यूज़ करना है उसके ऊपर मैं वीडियो कोई और दिन बनाएँगे। फ़िलहाल उसको बहुत कम अमाउंट में आप सूप में ऐड कर सकते हैं एंड आफ्टर कुकिंग उसको लेके बाहर फेंक सकते हैं। बस उसका जो एक्सट्रैक्शन है जो सूप में आ जाता है, सो उसको देख के आप Dogs को खाना दे सकते हैं। ऑल्सो आप अपना डॉग का जो खाना बनाते हैं उसको, उसमें नमक का यूज़ मत कीजिए। कमर्शियल जो हल्दी आता है उसका यूज़ मत कीजिए। उसके जगह में आप जो कच्चा टर्मरिक जो हम लोग को बाज़ार में मिलता है उसका यूज़ कीजिए, जो प्लांट जो होता है उसका यूज़ कीजिए। और खाने में आप, आप और क्या यूज़ कर सकते हैं, आप थोड़ा कोरिएंडर उसमें यूज़ कीजिए, फ़िश दीजिए जिससे उसको OMEGA-3 ये सब मिलता है, जो फैटी FISH आता है तो वो सब दीजिए। और हाँ, ज़रूरी है कि आप डीवॉर्मिंग जो है उसको अप टू डेट रखिए, ठीक है। और आ, क्योंकि इस टाइम पे बहुत वॉर्म्स का प्रॉब्लम होता है तो वॉर्म्स में वॉर्म्स का ध्यान रखना है, तो डीवॉर्मिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और vaccination should be up to date. और क्या होता है कि Rainy Season में डॉग लोग को लेके बाहर ज़्यादा टाइम नहीं स्पेंड कर सकते, तो घर में इन लोग का अच्छे से ख्याल रखिए, इनके साथ खेलिए, इनको थोड़ा एक्सरसाइज दीजिए। और ये लोग शायद यू नो MONSOON का जो ग्लूमीनेस होता है तो और ह्यूमिड भी बहुत ज़्यादा होता है तो पानी नहीं पीना चाहता है, तो खाने में वाटर का एडिशन कीजिए, हाँ, तो कि इसका बॉडी जो है कम्प्लीटली हाइड्रेटेड रहे।
तो अगर थोड़ा ये सब पॉइंट में ध्यान में रखेंगे तो हम लोग अपना पेट Dogs को काफ़ी अच्छे से रख पाएंगे ड्यूरिंग MONSOON. और जब आप लोग अपने बच्चे को बाहर वॉक में लेके जा रहे हैं, अभी तो वो मतलब Dogs के लिए जो शूज़ है वो भी निकल गए हैं, तो उनका भी आप बढ़िया से यूज़ कर सकते हैं। Even raincoat also you can use, लेकिन आ, पता नहीं सब Dogs नहीं पहनते होंगे, उनका अनकंफर्टेबल लगता होगा। तो इसीलिए जब वो घर आ जाए उसका जो कोट है उसको डैम्प रख डैम्प रखने ना दीजिए और उसको अच्छे से ब्रश कर लीजिए, ड्राई कर लीजिए। तो thank you so much for listening to me for this long. Comment section में ज़रूर बताइएगा नेक्स्ट वीडियो किस पे करना है।